कैसे हो सभी प्यारे प्यारे साथियों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल teachers adda पे। आज की जो वीडियो है ये मेरी तरफ से यानी कि आपके अपने आयुष सर की तरफ से, इसका फोकस हम दो तीन चीज़ों पर रखेंगे, मैं आपको बता देता हूँ, और उनमें मैं क्या समझाने की कोशिश करूंगा अगले पाँच छः मिनट में वो देख लो। ओवरऑल Exam Pattern को देखेंगे, किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आए थे, किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन आए थे, ये देखेंगे। फिर मैं एंड में आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा कि किन पॉइंट्स पर किस नज़रिए से आपको ध्यान देना है। ठीक लगे तो उन चीज़ों को आप ट्राई कर सकते हो। सबसे पहले अगर मैं बात करूं Exam Pattern की, जो पहली शिक्षक भर्ती में पैटर्न रहा था वही ओवरऑल रिपीट होगा, क्योंकि वो काफ़ी रिफाइंड पैटर्न है। उस पर अब से मतलब तीन चार महीने पहले जब नोटिफिकेशन आया था, फिर बार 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 चेंजेज करके तब फाइनली ये रखा गया था। इसमें शुरुआत में एक लैंग्वेज टेस्ट होता है, जिस दिन आपका मेन पेपर होगा ना उससे पहले दिन आप लोगों का एक भाषा का पेपर होगा, जिसमें पिछहत्तर सवाल हिंदी के होंगे और पच्चीस सवाल अंग्रेजी के होंगे। हिंदी वाले में हिंदी की जगह उर्दू या बांग्ला ली जा सकती है। इन सौ सवालों में से सिर्फ तीस लाने हैं, तीस प्लस वाला पास माना जाएगा। ये पेपर सिर्फ क्वालिफाइंग है, इसके नंबर नहीं जुड़ते हैं। हम अपने मेन एग्जाम की अगर बात करें, इसमें ओवरऑल एक सौ बीस सवाल है। एक सौ बीस सवालों में कॉमन पेपर जो है वो चालीस सवाल ले लेता है। उसमें भी किससे कितने सवाल है वो एक बार देख लेते हैं। जीके के आठ सवाल हैं, जिसमें करंट अफेयर्स आ जाता है, बिहार की कुछ चीज़ें आ जाती हैं, और सारी जो जनरल ओवरऑल पॉलिटी वगैरह वो सारी चीज़ें, राजनीति शास्त्र वो सारी चीज़ें आ जाती हैं। हिस्ट्री के प्योर आठ सवाल आते हैं, जिसमें इंडियन नेशनल मूवमेंट पर फोकस रहता है। ज्योग्राफी के आठ सवाल आते हैं, साइंस के आठ सवाल आते हैं, इसे आप लोग ईवीएस भी कह सकते हैं। मैथ्स के आठ सवाल आते हैं। सब्जेक्ट जो भी आपका मेन है उसके सवाल आएंगे। यहां हम नौवीं दसवीं गणित की बात कर रहे हैं तो गणित के अस्सी सवाल आएंगे। मेरा मेन टारगेट यहीं पर है, इन्हीं को हम कैसे समझ सकते हैं वो मेरा मेन टारगेट है। ये आपको मैंने बता दिया। जीके इसमें सब है भाई, करंट अफेयर भी है, बिहार की जीके भी है इसमें, इसमें जो जनरल जीके होती है, ऊंचा लंबा छोटा बड़ा, उस टाइप की भी चीजें हैं। हिस्ट्री है, इंडियन नेशनल मूवमेंट पे फोकस है, और जो ज्योग्राफी है इसमें आठ सवाल आते हैं, साइंस के आठ सवाल आते हैं, ईवीएस बेस्ड थोड़ा समझ सकते हैं, यानी कि डेली रोजमर्रा की जो साइंस है वो, और मैथ्स के आठ सवाल आते हैं। कॉमन पेपर में मैथ्स है, टोटल मैथ्स जो सब्जेक्ट स्पेसिफिक है उसके अस्सी सवाल है। अगले पार्ट पर चलते हैं कि जो गणित के अठासी सवाल आ रहे हैं उसमें किस चैप्टर से कितने सवाल हैं, क्या उनका स्तर है। यहां पर जो मैंने plus one plus one plus six किया हुआ है, ये क्यों किया हुआ है ये मैं आपको बाद में बताऊंगा। ट्रिग्नोमेट्री दस सवाल प्योर नौवीं दसवीं लेवल, एससीईआरटी एनसीईआरटी लेवल। उसके बाद अगर बात करें तो क्षेत्रमिति, मेंसुरेशन, क्षेत्रफल, आयतन संबंधित सवाल नौ सवाल, नंबर सिस्टम के नौ सवाल, संख्या पद्धति वही नौवीं दसवीं लेवल, ज्योमेट्री बढ़िया लेवल आठ सवाल, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री निर्देशांक ज्यामिति आठ सवाल। सबसे आसान यहां से नंबर निकालना है क्योंकि कई बार क्या होता है ना, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री बहुत बड़ी है, लेकिन आपके पेपर में जो कवर कर रहे हो कम पोर्शन कवर कर रहे हो, कोई बहुत खास ज्यादा पोर्शन कवर कर नहीं रहे हैं। प्रोबेबिलिटी यानी कि प्रायिकता सात सवाल, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन यानी कि समान अंतर श्रेणी छह, पॉलिनोमियल्स जिसमें अलजेब्रा भी आ जाते हैं, बहुपद भी आ जाते हैं, द्विघात समीकरण भी आ जाते हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन भी आ जाती है, वो सारी चीजें पांच सवाल। स्टेटिस्टिक्स अर्थात जो मीन मीडियन मोड ये वाले सवाल होते हैं वो भी आ जाते हैं आपके तीन सवाल। इसमें ग्रुप्ड डेटा और अनग्रुप्ड डेटा दोनों, मतलब टेबल की फॉर्म में भी डेटा दे देते हैं और वैसे डिस्क्रीट डेटा जो होता है ना फैला के कि तीन चार आठ माइनस छः सात नौ दस, अब बताओ, वैसा भी डेटा होता है। एच सी एफ एल के चार सवाल, टाइम स्पीड डिस्टेंस के तीन, प्लस वन क्यों लिखा है वो बाद में, और ये सारे चैप्टर मिलाकर लगभग आठ सवाल। मैंने plus one plus six plus one यहां पर लिखा है, जो आपका जनरल कॉमन पेपर में जो मैथ पूछा गया है उसमें आठ सवाल पूछे गए थे। एक नंबर सिस्टम का था, एक टाइम स्पीड डिस्टेंस का, दो रेशियो के थे, एक परसेंटेज का था, एक एवरेज का, एक सिंपल इंटरेस्ट का, एक दो इनमें से थे कोई, मतलब टोटल आठ सवाल थे इनमें से थे। तो ये आपका ओवरऑल पूरा सिलेबस है। इसमें ग्यारहवीं बारहवीं का कोई टॉपिक नहीं है, नौवीं दसवीं स्तर रखा गया है, अच्छा स्तर रखा गया है, कोई खराब नहीं कह सकते, बहुत कोई ज़्यादा हार्ड भी नहीं कह सकता मैं कि बहुत हार्ड था। पेपर अचीवेबल होता है, करने योग्य होता है, मतलब कर सकते हैं आप गिवन टाइम में, ऐसे सवाल होते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या ध्यान रखने हैं, प्रीवियस ईयर पेपर का महत्व क्या है। सब कहते हैं प्रीवियस ईयर पेपर क्यों कहते हैं, कैसे कहते हैं, उसे एक बार अपना के तो देखो अपनी जिंदगी में। मैं कुछ पॉइंट्स कह रहा हूं, जाके एक बार प्रीवियस ईयर पेपर दो, पूरा पेपर अटेम्प्ट करो बैठ के। पूरा पेपर जब अटेम्प्ट करोगे तो तुम्हें सिलेबस पता चल जाएगा ऑटोमेटिक, जो मैंने अभी बातें बताई है अच्छे से दिख जाएंगी। तुम्हें Exam Pattern पता चल जाएगा कि किस चीज से कितने क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तुम्हें लेवल पता चल जाएगा, तुम्हें तुम्हारी कमजोरी पता चल जाएगी, तुम्हें तुम्हारा जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट है वो पता चल जाएगा। स्ट्रॉन्ग पॉइंट पता चल गया, वीक पॉइंट पता चल गया, अब तैयारी कर पाओगे। तो ये है प्रीवियस ईयर पेपर देने का कारण। बीपीएससी की वेबसाइट खोलिए, उसमें स्क्रॉल करते हुए नीचे जाना, 26 अगस्त में पेपर डला हुआ है, उस पीडीएफ को डाउनलोड करके आप लोग देख सकते हैं। ग्यारहवीं बारहवीं के टॉपिक्स नहीं है, बहुत से बच्चे इसी कंफ्यूजन में हैं कि ग्यारहवीं बारहवीं के टॉपिक सर पूछे जाएंगे, टीजीटी मैथ्स में ऐसा नहीं हो रहा है, निश्चिंत रहिए। मेन फोकस, मेन फोकस किस चीज पे है? मेन फोकस यहां पर आप लोगों को रखना है अपने मैथ पे। बहुत ज्यादा जनरल पेपर की तैयारी नहीं करनी है। बच्चे क्या करते हैं उसके पीछे भाग जाते हैं जो हमारे हाथ में है नहीं। बत्तीस नंबर है जो गणित से बाहर के हैं, मैं लिख के दे देता हूं, कोई बच्चा बहुत हद भी कर देगा ना उन बत्तीस नंबरों में।
तेईस चौबीस नंबर ले आएगा। कमजोर बच्चा होगा, मेरे जैसी जीके वाला होगा, पंद्रह सोलह सत्रह नंबर ले आएगा। कितने नंबर का गैप बना? चार पांच नंबर का। असली फाइट इसमें होने वाली है, इन अट्ठासी नंबरों के पीछे दौड़ना है तुम्हें। वो सारी चीजों को कैसे ज्यादा, मतलब पंद्रह को बीस में कैसे बदल सकते हो, उसकी ट्रिक्स हैं, टिप्स हैं, कुछ क्लास में उनमें डिस्कस करते रहेंगे। प्रैक्टिस, प्रैक्टिस आप लोगों को, प्रैक्टिस के लिए मैं एक बहुत अच्छी चीज करने जा रहा हूँ। एक बुक मैं दे रहा हूँ, बुक में लेवल वन लेवल टू ऐसे मैंने हर चैप्टर के पचास पचास सवाल डाल दिए, इजी, फिर थोड़े मीडियम लेवल डाले, हार्ड लेवल नहीं रखा है बहुत ज़्यादा, मतलब कोई रेलेवेंट नहीं है। हम वो प्रैक्टिस करेंगे जो पेपर में हमें करना है। पेपर में बहुत हार्ड सवाल आ जाए, नमस्ते करके उसे छोड़ दो, अगले पे जाना है, हमें पेपर को ढंग से कंप्लीट करना है। लेवल वन लेवल टू ऐसे रखा है। फिर उन सब चैप्टर से मिलाकर मैंने पांच प्रैक्टिस सेट उसमें डाले हैं और साथ में उसके प्रीवियस ईयर पेपर जो है उसका फास्ट सॉल्यूशन डाला है। तो ये सारी चीजें की हैं, एक इस तरीके से बुक बनाने की कोशिश की है इन सारी चीजों की। अभी प्रिंटिंग व्रिंटिंग में खैर वो जब आएगा तब की बात है। तो प्रैक्टिस कैसे करनी है, जैसे मैंने बताया चैप्टर वाइज प्रैक्टिस करनी है, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं, जो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चंस होते हैं जिनमें कॉन्सेप्ट पूछा जाता है, उनसे लेकर हार्ड क्वेश्चन जिनमें कैलकुलेशन लॉजिक वो लगाया जाता है, वो सारे क्वेश्चन आप लोगों को करने हैं। साथ में ये तो होगी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, हम प्रैक्टिस नहीं करते हैं पूरे पेपर की, ओवरऑल पेपर की प्रैक्टिस करनी है, सैंपल पेपर्स, मॉक टेस्ट देने हैं, यूट्यूब से या यूट्यूब पे क्वेश्चंस करने से बचना है। वीडियो में जहां हम 10 सवाल 15 सवाल एक घंटे में कर पाते हैं, हो सकता है हमारी कैपेबिलिटी या एबिलिटी हो घंटे में 20 सवाल करने की या 22 सवाल करने की। तो वीडियोस देखे भी तो फास्ट करके देखे, पॉज करके क्वेश्चंस खुद करे पहले। ये चीजें कुछ है जो अवॉइड करनी है। सिर्फ वीडियो नहीं देखते रहना बैठ के, टाइम अच्छा निकलेगा, मजा भी आएगा, लगेगा भी पढ़ रहे हो, लेकिन माइंड पे उतना चेंज नहीं होता उस चीज का जितना सेल्फ स्टडी का होता है। तो ये सारी चीजें हैं। जहां तक बैचेस की बात है, जब मैंने पिछला वीडियो भी बनाया था उसके नीचे सब जगह पे यही कमेंट थे कि सर आप जो है हमें फ्री में बैच दे दो। तो भाई देखो, जैसे तुम जॉब करने वाले हो, आगे चल के मतलब जाओगे स्कूल्स में पढ़ाने के लिए सैलरी मिलेगी, वैसे मैं भी जॉब करता हूँ, मेरे लिए भी एक व्यवसाय है। तो बैचेस की रिक्वेस्ट ये थी कि सस्ता कर दो। सस्ते का भी मेरे हाथ में नहीं होता क्योंकि पहले ही वो अट्ठारह सौ एक रुपये का बैच है सारा कंप्लीट। लेकिन मैंने इतना कर दिया है कि मैंने सिर्फ जो मेरा मैथ्स का बैच है उसकी फीस कम कर दी है। तो आपको अगर जनरल पेपर की जरूरत नहीं है तो आप कम फीस पे सिर्फ मैथ्स का बैच ले सकते हो। कैसे उसे खरीद सकते हैं वो मैं आपको एक बार बता देता हूं। आप लोगों को जाना है, अच्छा बैच खरीदने में कोई दिक्कत हो ना इस नंबर पे फोन कर लेना, बाकी बैच का लिंक नीचे डायरेक्ट भी लगवा दूंगा और पता भी चल जाएगा तुम्हें। तो जाना है तुम्हें अड्डा 24/7 सर्च करना है। सर्च करने के बाद ऐसे वेबसाइट आएगी, नीचे लिंक भी लगा हुआ मिल जाएगा तुम्हें कमेंट सेक्शन में, उस पर क्लिक करोगे तो डायरेक्ट तुम्हें वो बैच वाले पेज पे ले जाएगा। तो यहाँ पे ऑल कोर्सेज में आना है, टीचिंग, टीचिंग में नाइन टेंथ की मैं बात कर रहा हूँ।
और इसमें पूरा बैच जब खरीदते हैं तो अट्ठारह सौ चालीस रुपए का पड़ता है। लेकिन अगर आप सिर्फ मैथ खरीदेंगे, व्यू ऑल कर लेना वहां पे मैथ्स का ये बैच जब आप खरीदेंगे, कहाँ गया भाई गणित का स्पेशल बैच, ये रहा maths special batch class nine tenth वर्ग नौ दस। इसकी फीस अभी काफी कम हो रखी है, बढ़ जाएगी, मैंने ठीक कराने के लिए बोला था इसे, लेकिन ये अभी कम हो रखी है, शायद बढ़ जाए जब तक आप तक वीडियो पहुंचे, हो सकता है ये हजार रुपए से ऊपर चली जाए, ग्यारह सौ हो जाए। तो जितने बच्चों को अभी कम में मिल रहा है कम में ले लेंगे, नौ सौ में। इसमें मैं आपका लगभग एक सौ बीस में से अट्ठासी सवाल कवर करवा रहा हूँ। दो क्लास होती है मेरी, एक बारह से एक शाम को छह से सात, दो घंटे क्लासेज चलेंगी लाइव, और आप इसमें एग्जाम से पहले सिलेबस कवर कर पाएंगे। बिल्कुल स्मूथ क्लास चलेगी, कोई फास्ट स्लो इसमें ऐसी कुछ करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब से हमारे पास टाइम होगा। तो ये सारी चीजें हैं, आप जुड़ना चाहे तो इसमें जुड़ सकते हैं। मैंने डिस्काउंट के लिए कोड लिखा है, आप इसे जाइएगा ऐप पे यूज़ कीजिएगा, मेरा खुद का कोड है, आप खरीदेंगे तो मुझे पता चल जाएगा कि आपने खरीदा है, पता फिर जुड़ेंगे। बाकी टेलीग्राम पे भी जुड़े रहेंगे हम लोग, वहाँ पे भी बच्चे हैं ग्रुप में, अच्छे खासे बच्चे जुड़ गए इस एग्जाम के लिए, वो भी साथ में मिलके प्रैक्टिस कर रहे हैं, उसमें भी डाउट सोल्व करते रहते हैं। तो जहां भी एक पॉजिटिव माहौल बना के रखो, क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करते रहो, सेल्फ स्टडी सबसे जरूरी है, बैच वैच किताबें ये सब सेकेंडरी है, जब तक आप कदम नहीं बढ़ाएंगे ये ऐसी कोई चीज हेल्प नहीं करने वाली है। नील बटे सन्नाटा है। जितना मैं आप परसेंटेज में अगर समझो, सौ में से नब्बे काम आपको करना है, दस काम मेरा है सिर्फ। मैं तो इतना कर सकता हूं, कम समय में बेहतर दे सकता हूं, भटकने से रोक सकता हूं कि गलत डायरेक्शन में ना चले जाओ, कुछ भी ना पढ़ने लगो, लेकिन रास्ते पे रह के भी तो चलना तो तुम्हें ये। मान लिया किसी ने रास्ता दिखा दिया, चलना चाह ही नहीं रहे हो, तो क्या फायदा, कुछ भी फायदा नहीं होगा। तो बाय बाय, टेक केयर, पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, कोई दिक्कत हो तो बताइएगा। लेकिन सिलेक्शन हर सत्रह में एक आदमी को सीट मिलेगी, एक बटे सत्रह का अनुपात है, कहीं सत्रह पे खतरा तो नहीं है, वो दूर करो बस। Bye bye, take care.